Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको डिज़ाइनर ड्रेस बनाने का तरीका बताऊंगी। तो ये मैंने दो मीटर कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है और ये फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। इस तरह से फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है और इसकी टोटल लेंथ मैंने 43 इंच यानी कि तैंतालीस इंच रखी है। ये 42 इंच हमारी रेडी होगी। और शोल्डर के लिए मैं साढ़े सात इंच पर निशान लगाऊंगी। इसमें हम बोटनेक गला बना रहे हैं और आर्म होल की लेंथ भी मैं साढ़े सात इंच ही रखूँगी। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हम एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। और यहाँ से हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो चेस्ट आपकी जो भी हो उसे डिवाइड बाय फोर करके उसमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच का फैब्रिक लिया हुआ है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। बैक आर्म होल के लिए मैं डेढ़ इंच पर निशान लगाऊंगी और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाऊंगी और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। और ऊपर से एक निशान मैं चौदह इंच पर लगाऊंगी कमर की चौड़ाई के लिए और दूसरा निशान मैं बीस इंच पर लगाऊंगी हिप की चौड़ाई के लिए। एक निशान मैंने चौदह इंच पर लगाया है और एक निशान मैंने बीस इंच पर लगाया है। अभी जहाँ पर हमने चौदह इंच पर निशान लगाया है वहाँ पर हमें कमर की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और जहाँ पर हमने बीस इंच पर निशान लगाया है वहाँ से हमें हिप की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हम दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। अभी जितना निशान हमने हिप के लिए लगाया है उतना ही निशान हम नीचे से भी लगा लेंगे, यानी कि हिप की चौड़ाई का फोर्थ पार्ट और उसमें दो इंच ऐड कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए। मैंने साढ़े ग्यारह इंच पर निशान लगाया है और सभी निशानों को मिलाते हुए हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे नीचे तक। अभी हम गले की चौड़ाई के लिए निशान लगाएंगे। तो गले की चौड़ाई के लिए मैं साढ़े चार इंच पर निशान लगाऊंगी और पीछे की गले की लंबाई के लिए मैं ढाई इंच पर निशान लगाऊंगी और आगे की गले की लंबाई के लिए मैं चार इंच पर निशान लगाऊंगी। इसमें हम बोट शेप ड्रॉ करने वाले हैं। अभी दोनों निशानों पर हम बोट नेक शेप ड्रॉ कर देंगे फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी हाफ इंच का हम इसमें शोल्डर स्लोप के लिए निशान लगाएंगे और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी cutting कर लेंगे नीचे तक। तो ये देखिए मैंने इसकी cutting कर ली है। अभी हम कमर की चौड़ाई पर और हिप की चौड़ाई पर एक छोटा सा कट लगा देंगे। अभी हम इसमें से एक पार्ट को निकाल लेंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की cutting कर लेंगे।
तो इस तरह से मैंने इसकी cutting कर ली है। अभी हम स्लीव की cutting करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर लेयर में बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो खुली वाली साइड है। और स्लीव की लेंथ मैंने सत्रह इंच रखी है, ये सोलह इंच हमारी रेडी होगी। और ऊपर से स्लीव की चौड़ाई मैंने साढ़े आठ इंच रखी है। और कैप स्लीव की लेंथ के लिए मैं तीन इंच पर निशान लगाऊंगी। बंद वाली साइड से भी हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। तीन इंच पर निशान लगाते हुए हम इसमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देंगे। और खुली वाली साइड से हम दो इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए। और इसमें हमें स्लीव का शेप ड्रॉ कर देना है। और नीचे से स्लीव की चौड़ाई के लिए मैं सात इंच पर निशान लगाऊंगी और साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो ये देखिए मैंने स्लीव की cutting कर दी है और ये मेरी दो स्लीव है। अभी ये मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया हुआ है, इसमें से हम योक कट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसे डबल फोल्ड करेंगे और ध्यान रहे इसकी जो लाइनिंग है वो ऑपोजिट साइड में होनी चाहिए। तो ड्रेस को हमने सीधी लाइन में कट किया है तो योक की लाइनिंग हमें टेढ़ी लेनी है। तो इस तरह से फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। अभी इसके ऊपर हम kurti को रखेंगे और इसका नेक ड्रॉ कर लेंगे और आर्म होल भी हम ड्रॉ कर लेंगे। बिल्कुल जैसा हमने नेक कट किया है वैसा ही हमें इसका नेक और आर्म होल ड्रॉ कर लेना है। अभी इसे हम हटा देंगे और इस योक की लंबाई मैंने नौ इंच रखी है, ये आठ इंच हमारी रेडी होगी। अभी इसे हमें कट कर देना है। तो इस तरह से मैंने योक की cutting कर ली है। अभी सबसे पहले हम बैक नेक को रेडी करेंगे। तो ये मैंने तिरछी पट्टी ली है, इसे हमें बैक नेक के ऊपर सीधी तरफ से रखना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। उसके बाद हम पट्टी को डबल फोल्ड करेंगे और अंदर की तरफ मोड़ देंगे। और ये मैंने kurti का फ्रंट पार्ट लिया है, इसे हमें उल्टा रखना है और जो हमने योक कट किया है उसे भी हमें उल्टा ही रखना है। तो kurti के ऊपर हमें योक को उल्टा रखना है और इसके नेक पर हमें सिलाई लगा देनी है। और नेक पर सिलाई लगाने के बाद हम योक को सीधी साइड पर पलट देंगे और इसके ऊपर हम कवर सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने योक को सीधी साइड पर पलट दिया है और आर्म होल की तरफ से भी मैंने इसमें सिलाई लगा दी है और नीचे से मैंने इसे खुला रखा है। इसके ऊपर हम पैटर्न बनाने वाले हैं। तो ये मैंने तीन बाय तीन का एक चौकोर पीस कट किया हुआ है। इसे हमें ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है। इस तरह से चौकोर पीस को हमें ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है अभी जो हमारी kurti है वहाँ पर हम दो इंच फिटिंग का छोड़ते हुए इस ट्रायंगल शेप को अटैच करेंगे। तो दोनों साइड से हमें दो इंच छोड़ देना है। दो इंच फैब्रिक हमारा फिटिंग में जाएगा तो दोनों साइड से दो इंच छोड़ देना है। उसके बाद जो हमने चौकोर पीस कट किया है उसे हमें ट्रायंगल शेप में फोल्ड करना है। इस तरह से हमें छोटे छोटे पीस कट कर लेने हैं। अभी जो हमने योक कट किया है उसकी बॉर्डर को हम अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और दो इंच छोड़ते हुए जो हमारा ट्रायंगल पीस है उसे हमें इसके नीचे रख देना है। योक के नीचे रखते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। तो जो हमने छोटे छोटे पीस कट किए हैं उसके हमें ट्रायंगल शेप में फोल्ड करते हुए इसके नीचे से अटैच करते हुए योक में सिलाई लगानी है। तो इस तरह से हम सभी ट्रायंगल शेप को योक के नीचे रखेंगे। उसके बाद हम योक में सिलाई लगाएंगे इसकी बॉर्डर को फोल्ड करते हुए। तो ये देखिए मैंने सभी ट्रायंगल शेप इसमें अटैच कर लिए हैं। बाद में हम इसके ऊपर बीड्स अटैच करेंगे। अभी एक पार्ट के ऊपर दूसरा पार्ट हमें उल्टा रखना है और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेने हैं। एक पार्ट को सीधा रखेंगे, उसके बाद उसके ऊपर दूसरा पार्ट उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर ज्वाइंट कर लिए हैं। अभी हम इसमें स्लीव अटैच करेंगे। तो स्लीव को हमें उल्टा रखना है और सेंटर से इसमें सिलाई लगा देनी है। स्लीव को हम सेंटर से ही अटैच कर लेंगे और इसी तरह से हम दूसरी स्लीव भी इसमें अटैच कर लेंगे। सेंटर से ही स्लीव को रखते हुए हम इसमें सिलाई लगाएंगे। उसके बाद जो स्लीव की बॉर्डर है उसे भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। दोनों साइड की स्लीव को हमें डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने स्लीव अटैच कर ली है और इसकी बॉर्डर को भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। दोनों स्लीव को मैंने अटैच कर लिया है। अभी इसे हम उल्टा कर लेंगे और जहाँ तक हमारा हिप राउंड है वहाँ तक हम पहले निशान लगा लेंगे। तो 20 इंच तक हमें निशान लगा देना है। यहाँ तक ही हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। अभी जहाँ पर भी हमारा आर्म होल आता है वहाँ से हम चेस्ट की फिटिंग करेंगे। तो पहले हम सेंटर में एक निशान लगा लेंगे। चेस्ट के लिए हम सेंटर में निशान लगाएंगे। अभी सेंटर से जितनी भी आपकी फिटिंग की सिलाई आती है उतना आप निशान लगा लीजिएगा। तो मैं 9 इंच पर निशान लगाऊंगी और दूसरी साइड भी हमें 9 इंच पर निशान लगा लेना है। और दोनों साइड से हम दो दो इंच की इसमें फिटिंग कर लेंगे और ऊपर से एक निशान हम 14 इंच पर लगा लेंगे और इसके सेंटर में भी हमें एक निशान लगा लेना है। और दूसरी साइड भी हम 8 इंच पर निशान लगाएंगे कमर की चौड़ाई के लिए और दूसरी साइड भी हमें 8 इंच पर निशान लगा लेना है। तो इसके भी दोनों साइड से हम दो दो इंच की फिटिंग कर लेंगे। अभी जहाँ पर हमारी हिप की चौड़ाई है वहाँ पर भी हम निशान लगा लेंगे। तो दोनों साइड से हमें दो दो इंच पर निशान लगा लेना है।
और यहाँ तक ही हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। अभी स्लीव की चौड़ाई के लिए मैं साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाऊँगी और साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाते हुए हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अभी इसके ऊपर ही हमें फिटिंग की सिलाई लगानी है, तो हिप राउंड तक हम इसकी फिटिंग कर लेंगे। और इसी तरह से दूसरी स्लीव में भी हम साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा लेंगे और हिप राउंड तक ही हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसी के ऊपर हमें फिटिंग करनी है। उसके बाद जो नीचे के चाक है उसे हमें डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। दोनों ही साइड के चाक को हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरह से दूसरी साइड के जो चाक है उसके ऊपर भी हमें डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा देनी है। और उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे भी हम डबल फोल्ड करेंगे और इसमें हम सिलाई लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और नीचे के चाक को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। दोनों साइड से मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और इसके चाक को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी जो हमने ट्रायंगल शेप अटैच किए हैं उसके ऊपर मैं एक कुछ बीड्स अटैच करने वाली हूँ। तो सुई और धागे की मदद से हम इसके ऊपर बीड्स अटैच कर लेंगे। जो हमने ट्रायंगल शेप बनाया हुआ है उसी के ऊपर हमें ये बीड्स अटैच करने हैं। तो बीड्स को हमें सुई धागे के अंदर डालना है, यानी कि सुई के अंदर डालना है और इसे हम नॉट लगाते हुए पक्का कर लेंगे। इस तरह से हमें सारे बीड्स ट्रायंगल शेप के ऊपर अटैच कर लेने हैं। और इसी तरह से हमें दूसरे शेप में से सुई को निकालना है और बीड्स अटैच कर लेने हैं और नोट लगाकर हम इसे पक्का कर लेंगे उल्टी साइड से। जिस तरह से आप वीडियो में देख सकते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें इसके ऊपर बीड्स अटैच कर लेने हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे kurti के डिज़ाइंस पसंद आते हैं तो हमें कमेंट करना मत भूलिएगा। और आप किस टाइप की kurti के डिज़ाइंस देखना चाहते हैं वो भी हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और इसी तरह से हम सारे ट्रायंगल शेप के ऊपर बीड्स अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसमें बीड्स अटैच कर लिए हैं और इसका लुक कुछ इस तरह से नज़र आ रहा है।
और इसी के साथ ही हमारे डिज़ाइनर kurti बनकर रेडी हो चुकी है और यह है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।